Champaran Satyagrah के 100 साल पूरे होने पर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने सोमवार को पटना में Champaran Satyagrah शताब्दी कार्यक्रम का आयोजन किया था, लेकिन यह कार्यक्रम राजनीति का अखाड़ा बन गया। BJP की अगुवाई वाले एनडीए के घटक दलों ने इस कार्यक्रम का बहिष्कार किया। BJP ने राज्य सरकार पर कार्यक्रम का राजनीतिकरण करने का आरोप लगाया। BJP इस बात से भी नाराज है कि कार्यक्रम में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह को न्योता नहीं दिया गया। बिहार सरकार के इस कार्यक्रम में गृहमंत्री Rajnath Singh समेत 13 लोगों को राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के साथ मंच साझा करना था, लेकिन गृहमंत्री नहीं पहुंचे। BJP सूत्रों ने बताया कि एनडीए के घटक दलों जैसे BJP, हिंदुस्तान अवाम मोर्चा, राष्ट्रीय लोक समता पार्टी और लोक जनशक्ति पार्टी ने इस कार्यक्रम से दूर रहने का फैसला किया, जिसके बाद Rajnath Singh ने भी अपना कार्यक्रम टाल दिया। इस कार्यक्रम में जिन नेताओं को आमंत्रित किया गया था उनमें Nitish Kumar, कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी, RJD प्रमुख Lalu Prasad Yadav, प्रदेश BJP अध्यक्ष Nityanand Roy, All India Freedom Fighters Association के सेक्रेटरी सत्यानंद, पूर्व सीएम जीतन राम मांझी के अलावा जेडीयू, सीपीआई और कांग्रेस के प्रदेश प्रमुख शामिल थे। एक वक्त Nitish Kumar के डिप्टी रहे BJP नेता Sushil Kumar Modi ने ट्वीट करके नीतीश को निशाने पर लिया और कहा कि नीतीश, आप चारा घोटाले के दोषी Lalu और नेशनल हेराल्ड केस बेल पर चल रहे राहुल गांधी को बुलाकर फ्रीडम फाइटर्स का अपमान कर रहे हैं या सम्मान। उन्होंने ये भी आरोप मढ़ा कि Nitish Kumar ने कार्यक्रम का राजनीतिकरण कर दिया और राजनीतिक महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए चाटुकारिता की सीमा लांघ गए। वहीं इस पूरे मामले पर Lalu ने पलटवार करते हुए कहा कि वो BJP को एक हाथ से गांधी और दूसरे हाथ से उनके हत्यारे नाथूराम गोडसे को माला पहनाने का ड्रामा नहीं करने देंगे। जाहिर है ये सारा झगड़ा असल में BJP और RJD के बीच की खींचतान का नतीजा रहा। BJP पहले Nitish Kumar की सहयोगी थी, नीतीश ने साथ छोड़ा तो BJP का नीतीश को लेकर रुख नरम रहा, लेकिन Lalu के साथ उसकी लड़ाई आज तक खत्म नहीं हुई है। BJP की असली लड़ाई Lalu के साथ ही है, कांग्रेस के साथ भी है। मंच पर Lalu और राहुल गांधी जैसे नेता मौजूद थे और सरकार में साझेदार होने से उन्हें महत्व भी मिलना ही था। ऐसे में BJP या एनडीए के नेताओं का वो मंच साझा करना मुश्किल था। कार्यक्रम सरकारी था, इस नाते मुख्यमंत्री Nitish Kumar मेजबान थे। मेहमानों को वो कुछ नहीं कह सकते, लिहाजा बहुत ही सधी हुई प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि सभी राजनीतिक पार्टियों के पदाधिकारियों को बुलावा भेजा था, लेकिन उन्हें उनसे कोई शिकायत नहीं जो नहीं पहुंच सके। Bureau report, Red Network.
Red network की ये प्रस्तुति आपको कैसी लगी, इस बारे में आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। इस वीडियो को शेयर करें। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका भरोसा ही हमारी ताकत है।